आई पिल दोजार तेश में इस बार नए रंग में धमाल मचाएंगे एमेस दोनी बल्ले से नहीं गेंस से विरोज्यों की करेंगे खट्या खड़ी आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और पास में लगा बाबाजी का घंटा जरूर दबाईए ताकि जब भी बाबाजी ओनलाइन वीडियो डाले तो आपको नोटिफिशन मले सबसे पहले चलिए आगे बढ़ते हैं चन्ने सूपर किंग्स के सबसे सपल कप्तान मेंदर सिया धौनी आईपील के सोलवे सीजन के लिए पूरी तरह तयार नजर आ रहे हैं टूनामेंट का पहला मुकाबला 31 मर्च को चन्ने वे गुजरात के बीच खेला जाएगा उसके लिए धौनी अपनी टीम के साथ तयारिया में लगे हुए हैं इस बीच उनका सोचल मीडिया पर गेंदबाजी करते हुए एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है दौनी को विस्पोटक बल्लेबाजी करने के लिए जाना जाता है उन्होंने फिनिश्टर के तोर पर अपनी पैचान बनाई है धौनी के बल्लेबाजी के बारे में अधिकास लोग जानते ही हैं लेकिन उनकी गेंदबाजी के बारे में कमी लोग जानते हैं साल 2009 में पहली बार वेस्टेंडीज के खिलाफ गेंदबाजी की जिसमें उनको एक विकेट की सपलता मिली इसके अलवा धौनी ने 2013 में फिर से गेंद बाजी में अपना हाथ आज में था हुआ आज से सी चेंपियन ट्रोपी का सेमी पैनल मेंज था बता देखी टेस्ट मेंज में मेंजर सिंग धौनी चार टीमों के खिलाब गेंद बाजी कर चुके हैं इसमें नमबर एक पर पाकिस्तान, नमबर दो इंगलेंड, नमबर तीन न्यूजिलेंड और साथ साथ में नमबर चार पर आता साउथ अपरिका का नाम टेस्ट में धौनी ने कुल सोला और फैके अभी तक जिसमें एक मेडन सहीट 66 रन कर्च किये लेकिन आईपील में उन्होंने अभी तक कोई गेंद बाजी नहीं किये धौनी 2030 के आईपील में गेंद बाजी करते हुए नजर आ सकते हैं इस समय धौनी की उम्र 41 वर्ष है और वो ये हरतंगेज कारनमा करने जा रहे हैं अब बल्ले बाजों की खेर नहीं अब देखना होगा कि आईपील में किसका शिकार करते हैं मेंस धौनी सबसे पहले देखना बड़ा दिल सस्व होगा